पादक मंडियों में चने की उबलपता बढ़ने और खरीदारी कमजोर पढ़ने से चालू सप्ता के दुरान चने के कीमतों में गिरावट दच की गई हलाकि सप्ता के अंद में चना उतपादक शेत्रों में बे मोसम बरसात होने से फसल में नुखसान की संभावनाएं बढ़ गई है और इसके चलते स्टोकिस्टो और मिलर्स की सक्रियता भी बड़ी है दरसल चने में उठाव कमजोर पढ़ने से चने में दाल मिलर्स की लिवाली कमजोर रही जिसके चलते इस सप्ता दिल्ली चना की कीमतों में 25 से 50 रुपे प्रतिक विंचल की नर्मी दर्ज की गई और सप्त के अंत में मध्यपरदेश लाइन 6175 से 6200 रुपे तो राजस्तान लाइन 625 से 6250 रुपे प्रतिक विंचल पर कारोबार करते दिखाए दिये वहीं देशी चने की गिरावेट का असर के चलते मांग सुस्त बनी रही और जिसके चलते आयतित चने की कीमतों में 1500 रुपे प् वंदे के साथ भाव सप्ताह के अंत में 5750 रुपे प्रतिक विंचल दर्च किये गए वहीं बिक्वाली बढ़ने और मांग सुस्त पढ़ने से चालू सप्ताह के दुरान राजस्तान चना के कीमतों में 100 से 200 रुपे प्रतिक विंचल की गिरावट आ गई और इस गिरावट के साथ भाव सप्ताह के अंत में 4700 से 5550 रुपे तो जैपूर में 6,050 से 6,175 रुपे और बीकानेर में 6900 रुपे के आसपास कारोबार करते दिखाई दिये हैं वही महराश्चर की मंडियों की बात की जाए तो पादक मंडियों में नहे चने की उपलपता बढ़ने और खरइदारी कमजोर पढ़ने से इस सपताह महराश्चर चना की कीमतों में 100 से 25300 रुपे प्रतिक विंचल का मंधा देखने को मिला और भाव 56-57 रुपे अशोख नगर में देखने को मिले, तो वहीं कटनी में 6,145 से 6,200 रुपे, तो इंदोर में 6,000 रुपे पती कुंचर के आसपास कारोबार करते दिखाई दिये हैं। वहीं विक्वाली का दबाव बढ़ने और दान मिलर्स की मांकसूस रहने से चालू सब्तहा के दुरान करनाटक चना की कीमतों में भी 200-300 रुपे का मंदा दर्च किया गया और इस मंदे के साथ भाव गुल बर्वगा में 6,100 से 6,300 रुपे पर कारोबार करते दिखाई दिये। तरफा गिरावट का असर और गरहा की कमजोर पढ़ने से चालू सब्तहा के दुरान ड्राइपूर चना की कीमतों में भी 200 रुपे प्रतिक विंटल की गिरावट दर्च की गई है। दिखाई दिये हैं विरो रिपोर्ट मार्के टाइम्स चीवी